नमस्कार मेहुट विंकल और आप देख रहे हैं नेशन भारत सम्मार की आधी रात को नागरिता संसोधन बिल को जारी किया गया था जिसको लेकर जमकर आक्रोश और विरोध देखनों के मिला इसके साथी आपको बता दे कि अलिगर मुस्लिम उनिविसिटी के चात्रों ने इ अग्यात चात्रों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया मंगलवार की रात सैक्रों की संख्या में चात्रों ने हाथों में मसाल जलूस लेकर सरकों पर उतर आए इस तोरा नागरिता संसोधन बिल को वापस लेने की मांग करते रहे इतना ही नहीं इस दोरान केंदर और राज सर परकार का विरूद के नारे भी लगाए गये इस तरह से चात्रों के प्रतशन को देखते वे जिला प्रशाशन ने कैंपस में भारी सुरच्छा बल्की तनाती की गई पुलिस फोर्स के साथ ही आर एफ की कई बटाले न तनात की गई किसी भी तरह के प्रतशन या हिंसक घटना को रोकने के लिए भारी फोर्स ने पुरे कैंपस को घेल दिया है साथ ही आपको बता दे की चात संग अध्यत सल्मान इम्तियाज ने कहा कि पिछले तीन दिन से वो लोग नागरिक्ता संसोंधन बिल और अनर्सी के विरोध में प्रोटेस्ट कर रहे थे आज उन्यूसिट्टी के सबी चातरों ने बड़ी संख्या में सरक पर उतर कर इस हिटलर शाही बिल का विरोध किया है सल्मान ने ये भी कहा कि गर ये बिल पास हो जाता है तो कहीं न कहीं इस देश का जो सैकलोर महौल है वो खतम हो जाएगा यहां तक ही उन्होंने ये भी कहा कि ये बिल एंटी मुस्लिम होने के साथ साथ एंटी कल्चरर भी है उन्होंने ये कहा कि सारे चातर राजसभा के हर संसथ से ये अपील करते हैं कि वो इस बिल के खिलाफ अपना वोट दे उन्होंने ये भी कहा कि वो सारित चातर एक दो दुन के अंदर सांसत का भी घिराओ करेंगे ऐसी तमाब खबरों के लिए बने रही है हमारे चैनल के साथ हमारे चैनल नेशन भारत को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, नमस्कार लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नेशन भारत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए